हेलो गाईज, आज इस वीडियो में जानेंगे कि साथ दिन के अंदर पासपोर्ट कैसे बनवाएं, चाहे भारत के किसी भी राज से आप बिलॉंग करते हैं, तो आप इस मेथड़ से बनवा सकते हैं, ठीक है, तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, एनेशिंटियो में आप एक आता है, एक आता है, 36 पेज़ का, 36 पेज़ का आता है, एक आता है, 60 पेज़ का, एक आता है, 60 पेज़ का, ठीक, अब देखिए, इस तरह का ECR में दो आया है, उसी तरह नन ECR में भी एक आता है, 36 पेज़ का, ठीक है, अब उसी तरह यहां भी आता है, 60 पेज़ का, अब देखिए, दोनों में ड हुआ है तो हुआ हिए अमद ही इस इस है जो भुश्य होते है वह जा ञवार मुठी त्रक्राइटर करते हैं तो वह द साल के जो valid रहते हैं passport का, उनको 10 साल में बहुस जादा बार, मतलब 10 साल में उसको 50 बार, 100 बार, 500 बार भी country, other country जाते रहते हैं, उनके लिए page कम पर जाते हैं, 60 page भी, तो वो businessmen सब जा करते हैं, 60 page, 60 page वाले बनवाते हैं, अगर जो कम जाते हैं, टोरीज में करने के लिए, 10 साल में maximum 4-5-6 बार, ऐसे ही जाते हैं, तो उनके लिए जादा page के क्या जूर होते हैं, उन्हें 36 page में ही काफी हो जाएगा, ठीके, अब चलते हैं कि इनमें document क्या लगेगा, और इसकी charges कितनी होती है, ठीके, अब देखे, यहाँ पे अगर आप लोग 36 page का बनवाना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे 2,000 रुपिया payment करना पड़ेगा, ठीके, आप देखिए, यह तो non-eCR category में था, देखिए, non-eCR category में भी same price है, यह नहीं कि यह non-eCR लिखा है, तो इनको कुछ जादा लगेगा, यह सा कुछ नहीं है, तो इसमें भी आपको 36 page बाले में 1500 रुपिया यहाँ अब चलते हैं, document की बात करते हैं, कि document इसमें क्या-क्या लगेगा, देखिए, यहाँ पे, अगर हम ECR category में बात करते हैं, तो ECR category में आपको सबसे पहले, अधार card की जरुत परेगा, ठीक है, अधार card, पहला document होगे, अधार card, दूसरा में आपको लग जाएगा, pen card, जो भी voter ID card, ठीक है, यह 3 हो गया, उनके बात देखिए, इतना काफी होता है, किसी में 3 हो गया, उसके बाद date of birth certificate है, तो वो लगा देजिए, जो भी आपके पास रासन card है, वो ले लीजिए, जो भी आपको extra ले लीजिए, ठीक है, अगर इसमें चलते हैं, run ACR वाले में, इनको क्या की जोरत पड़ेगा, तो पहला एक नमर में, आपको तो अधार card तो लेना ही है, अधार card, ठीक है, दूसरा में आपका pen card, यह तो दोनों compulsory है, ठीक है, तीसरा में, आपको voter card देना पड़ेगा, voter card इसलिए दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे गिरी संख्या मांगता है, घर का नमबर, तो वो voter card में ही होता है, आपको voter card लेके जाना ही है, ठीक है, चाउथा में, आपको class 10th का passing certificate और marksit यह compulsory है, 12th का लेके जाए, graduation का लेके जाए, लेकिन class 10th का marksit passing certificate देना बहुत जरूर अगर पढ़े लिखे हैं, तो आपको 10th का marksit, marksit a plus passing certificate, passing certificate आपको देना पड़ेगा, अगर आप 12th भी किया है, graduation भी किया है, engineering किया है, doctor का course किया है, तो जो भी किया है, उसमें पांचमा नमर में आप add कर सकते हैं, जो भी आगे हैं, आप इसमें add कर दीजिए, इतना चीज ले करके आपको जाना है कहा, cyber kfa online में के पास, ठीक है, इतना document ले लेना है, अगर 60 page वाला करना है, 26 page वाला करना है, तो 1500 प्या, यह सब total document को एक जगे कर लिजिए, उसके बाद आप online वाले के पास जाएगे, cyber kfa जिनको बोलते हैं, अगर आप लोग अपने से करना चाहते हैं, तो, अगर किसी का online किया है, तभी अपना से try कीजिएगा, नहीं तो, हो सकता है कि mistake हो जाएगा, इसलिए mistake, क्योंकि एक ही बार passport बंतर उनके बाद renewal होता है, इसलिए आप ल application में आपको appointment date and time mention रहेगा, जैसे आज apply किया है, तो, दो दिन के बाद, एक दिन के बाद, दूसरे दिन जो है, appointment का date मिल जाता है, अगर खाली रहता है, तो, नहीं तो, एक दिन बाद भी मिल जाता है, कल भी मिल जाएगा, जैसे, आज की है, कल का date मिल सकता है, आज की है, त पॉटवपी करवा लिजीए, और उस फोटवपी को जितने हिम ऑरीज़नल है इसका जितना हिम्स को ऑता है ही यह वालख यह वालख यह वालख यह वाला व titled disclose पास्पोट को एक जैसे साजा लीजिए जो पास्पोट वादा जो आपको मिला है वो सबसे फर्ष्ट पेज पर पिंचर से उसको एटेज कर दीजिए एटेज करने के बाद टोटल पे इसके सब फोटो कोपी वाले पर साइड कर दीजिए अगर यहां नहीं करते हैं तो आप अप्लाइन की साइबर क 123 अब जो ऑनलाइन की स्टेट वाले का एड्रेस रहेगा अपोट में औन रहेगा उस डेट एंड टाइम पे वहां पहुचना है अब दिखेंगे जतना डुकूमेंट आपको लिखान है व्लेसले चाहिए अंधर से वी अगर आप जाते हैंती है कि औरिजिनल होना चाहिए पास में, एक-एक फोटो कोपी तो बता ही दिये हैं करने के लिए, और सारा ओरिजिनल इसलिए लेके जाना है, क्योंकि सब ओरिजिनल डोकॉमेंट को वहाँ एसकेन किया जाता है, ठीक है, अब देखें, मेल बात तो है, ये तो ऑनलाइन साइवर के तक का था, जब हम पास्पोट ऑफिस जाएंगे, तो वहाँ किस तरह का डोकॉमेंट लेक जाना है, यतना तो लेके जाना ही जाना है, एक और डोकॉमेंट है दोनों के लिए, दोनों के लिए कंपलसरी है, जो कि DG Locker, DG Locker अप्लिकेशन में अधार नमबर से, अधार से लॉगिन करके, यहां से एक बेरिफाइड वाले पेज को पिरिंट करवाना है, जब अपलाई हो जाएगा ओनलाइन साइबर के फिसे अप्लिकेशन अपलाई हो जाएगा, तब जाकर के उसी को बोलना है, जब पास्पोट ऑफिस जाएंगे, तो जाने से पहले किसी अप अप्लाइ किया है उसी को बोलिए कि डीजी लोकर से अधार नमर से लॉगिन करके एक वेरिफाइड वाले जो मेरा प्रोफाइल वाला पेज है उनको प्रिंट कर दीजिए ठीक है प्रिंट करके टोटल डोकॉमेंट जो लेक गया है फोटो कोपी करवाया है इसका भी फोटो कोपी करवा करके इसी में एटेच कर दीजिए उसके बाद देखिए जैसे कि यहां पे जो छे नमर में आ रहा है अधार बैरिफाइड वाला अधार बैरिफाइड वाले जो है एक कटीङ है, अगर प्रिंट कर वालेना है क्या बश्के क्यां वाले कि धितना चीज अगर ले के जाते हैं तो आपको एक बार में वहां पर भेरिफाइड कर विया जाएगा, थ ile तो चलिए, खो बिता है कि ये वहाला वहाला पीडियेड, प्रिंट तो जो अधार वेडिफाइड वाले जो पीडिएफ होगा पीडिएफ जब करवाएंगे तो आपको इस तरह को मिलेगा देखने को, ठीक है, तो इस तरह का आपका पीडिएफ होगा, और पिरिंट करके, टोटल जिस तरह से हम यहां पर एड किया है, जिसे कि माल लिजी कि यह एक पेज दिया, अपलाई करके, यह पेज को ऊपर रखेंगे, उसके बाद यहां से अधार कार्ड के बाद 10th का Marksit लखेंगे, उसके बाद passing certificate रखेंगे, फिर 12th का है, तो आप 12th का लगा दीजिया, Marksit, उसके बाद फिर अगर ग्रेजवेशन किया है, तो आप लगा दी इतना चीज आप लगा करके और जितना यहाँ पे है टोटल यह original document पलस एक photocopy set लेकर जाना है वहाँ पे और सब original document को हाँ scan कर लिया जाएगा और photocopy पे sign step mark करके आपको verified करके आपको यह return कर दिया जाएगा जैसे ही आपको यह मिल जाएगा तब जाकर के आपका होगा police verification जश्ट दो दीन के बाद वो document को police verification के लिए भेज दिया जाएगा जब आप लोग वहाँ से verified करवा करके चलाते हैं घर तो दो दीन के अंदर आपको police station से आपके local police station जो भी यह थाना वहाँ से आपको call किया जाएगा जैसे ही आपको call आएगा तो उससे उसके तुरंथ आप एक घंडे बाद दो घंडे बाद नहीं करना है जिस समय कॉल आया है जश्ट उसी समय आपको जो भी passport office से आपको document दिया था step लगा करके वो total document ले करके आपको थाना चले जाना है ठीक है थाना जाना है थाना में आपको वो total document दिखाना है और बोलना है कि passport verification के लिए आये हैं तो वो क्या करेंगे passport verification आई से ही कर देंगे अगर मान लें किसी-किसी थाना का बात करते हैं तो वो क्या बोलता है कि आप एक epi debit बनवाकर लाईए कि हम यहाँ पर मतलब पासपोर verification करवाने आये हैं मेरे पर किसी तरह की कोई case उस नहीं है तो वो एक epi debit कहीं कोई किसी थाना में लेते हैं कहीं-कहीं तो ऐसे भी कर देते हैं तो प्लिस verification के जश्ट दो से तीन दिन के बाद बाई-पोस्ट, पोस्टमेन के दुआरा आपके घर पे कुछ इस तरह का पासकुट का box आएगा, ठीक है तो आप लोग इसे receive कर ले और उसके डाइडी पर जो होता है एक sign करवाते हैं, sign कर दीजिएगा उसके बाद आपको वो खुसवक्ति कुछ रुपिय मांगेंगे आपका मैने आप दे या ना दे लेकिन ऐसका कोई नियम नहीं है कि कमपलसरी उनको रुपिया देना ही है तो वो खुसवक्ति मांगता है तो आपके depend करता है 10-20 जो भी आपको देना है, उसे दे सकते हैं, ठीक है